नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो हम लोग प्रैक्टिस करेंगे Parliament reporter के प्रीवियस ईयर Dictation को यहाँ पे प्रैक्टिस करने वाले, जो कि 160 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा और इसके बाद आपको 140 वाला भी मिल जाएगा। तो पहले हम लोग 160 वाला करेंगे, जो कि आपके अभी लोकसभा रिपोर्टर का जो एग्जाम हुआ था जनवरी में, उसमें बोला गया मैटर है। तो PDF इसका आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप हमारे लिंक या ग्रुप से नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल करके उसमें STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो चैनल का membership ले सकते हैं या पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो सभी लोग Dictation को प्रैक्टिस करेंगे और उसके बाद ट्रांसक्राइब करके फिर PDF से मिला के जरूर बताएंगे कितनी मिस्टेक आ रही है, कितनी आपकी तैयारी हो रखी है। अगर आप रियल में स्टेनोग्राफर यानी कि parliament reporter की तैयारी करना चाहते हैं या विधानसभा या विधान परिषद की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस Dictation को प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि अभी राज्यसभा से वैकेंसी आने वाली है, तो आप ऐसा मत सोचिए कि जब वैकेंसी आएगी तभी हम प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा। अगर आपको तैयारी करनी है तो अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि वैकेंसी जब आएगी तो हर बार की तरह इस बार भी लॉकडाउन नहीं लगेगा कि आपको दो साल का समय मिल जाएगा। तो आप उसको ध्यान में रखते हुए अपने हिसाब से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना, जिससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। रेडी, पाँच सेकेंड, स्टार्ट। महोदय, मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि संसद में अब तक के कार्यकाल में इस बार सबसे अधिक महिलाओं की भागीदारी रही है। मैं सभी महिलाओं को शुभकामनाएं देता हूं कि यह संख्या आने वाले वर्षों में और बढ़े। मैं माननीय वित्त मंत्री जी को भी बधाई देना चाहता हूं कि वह इस बार जन जन का बजट लेकर आई हैं। उन्होंने इनकम टैक्स में लोगों को बहुत बड़ी राहत दी है। इस राहत के माध्यम से मध्यम वर्गीय परिवारों में खुशी की लहर दौड़ गई है। इस बजट में मैंने एक खास बात देखी है जिसे केवल एक महिला ही सोच सकती है। सभापति महोदय, गरीबी हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या रही है। गरीबी को ख़त्म करने का नारा देते हुए इन्होंने कई सरकारें बनाई। सच तो यह है कि गरीबी को दूर करने के लिए जिस प्रकार के कदम उठाने चाहिए थे वैसे कदम पिछली सरकारों के द्वारा उठाए ही नहीं गए। अगर किसी ने गरीबी के खिलाफ आवाज़ उठाई है तो वह हमारी सरकार और हमारे प्रधानमंत्री जी हैं। हमारी सरकार ने किसानों और असंगठित क्षेत्र के क्षेत्र में कई करोड़ काम करने वाले लोगों को पेंशन देने का काम किया है। हमारी सरकार ने दो करोड़ गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को घर दिया है। हमारी सरकार ने गरीबों के घरों में लगभग ढाई करोड़ शौचालय बनवाए हैं। मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि आज शत प्रतिशत गांवों में बिजली पहुंच गई है।
किसान सम्मान निधि योजना के तहत सहायता राशि किसानों के खातों में जा रही है। इनके पूर्व प्रधानमंत्री कहते थे कि गरीबों तक उनकी योजनाओं का लाभ नहीं पहुंच पाता है। यह खुशी की बात है कि अब वह स्थिति नहीं है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने कई करोड़ बैंक खाते खुलवाए। उनका ध्येय स्पष्ट है कि कहीं किसी प्रकार का भ्रष्टाचार ना हो पाए। हमारी पाँच सालों की सरकार में कोई एक रुपए का भी घोटाला नहीं बता सकता है। अध्यक्ष जी, मैं देश की राजधानी से आता हूँ। हम इसे मिनी इंडिया भी कहते हैं। आज वायु प्रदूषण दिल्ली की एक बड़ी समस्या है। जब आप दिल्ली में आते हैं तो आप भी इस चीज़ को देखते होंगे। दिल्ली में प्रदूषण के कारणों को सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं। इन कारणों को दूर करने का कोई ठोस उपाय पहले की सरकारों ने नहीं किया। ऐसा नहीं है कि प्रदूषण केवल दिल्ली के अंदर से ही होता है। हम सभी को मालूम है कि इसके कुछ बाहरी कारक भी हैं। दिल्ली से सटे हुए प्रांतों से भी प्रदूषण दिल्ली के अंदर प्रवेश करता है। पिछले कुछ समय में इसे नियंत्रित करने के लिए कुछ उपाय किए गए हैं, लेकिन वे पर्याप्त साबित नहीं हुए हैं। महोदय, इस महत्वपूर्ण संविधान संशोधन विधेयक पर बहुत ही व्यापक चर्चा इस सदन में हुई। मैं सभी सम्माननीय सदस्यों का अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने अपने सार्थक विचार आज यहां पर रखे। मैं सभी वक्ताओं का नाम नहीं लूंगा, लेकिन उत्तर के दौरान उचित समय आने पर उनके संदर्भ जरूर लूंगा। इस लोकसभा की एक बहुत बड़ी विशेषता यह यह है कि आज तक के इतिहास में सबसे अधिक संख्या में बहनें इस सदन में चुनकर आई हैं। इस सदन की सम्माननीय बहनों और बेटियों ने जिस प्रभावी ढंग से चर्चा में भाग लिया है, इसके लिए मैं उनका विशेष रूप से अभिनंदन करना चाहता हूँ। मान्यवर, आज जब इस विषय पर चर्चा हो रही है तो मुझे डॉक्टर अंबेडकर जी की याद आ रही है और उनको प्रणाम करने की इच्छा हो रही है। वे बहुत ही महान व्यक्ति थे। आज मैं संविधान के छात्र के रूप में कहता हूँ कि वे ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन इसलिए थे क्योंकि वे उस समय संविधान के सबसे योग्य जानकार थे। अंबेडकर जी की बात चली है तो मैं कहना चाहता हूँ कि आपने अपनी सरकार के कार्यकाल में उनको वह सम्मान कभी नहीं दिया जो उनको मिलना चाहिए था। मैं यह बात बहुत ही गर्व के साथ कहना चाहता हूँ कि जब हमारी सरकार और पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला तो हमने एक बहुत ही योग्य व्यक्ति जो दलित समाज से आते हैं उनको भारत का राष्ट्रपति बनाया।
माननीय सभापति महोदय, अभी कई माननीय सदस्यों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। मैं अब बहुत ज़्यादा कुछ कहने की आवश्यकता महसूस नहीं करता हूँ, पर जो बिंदु यहाँ आए हैं उनके बारे में ज़रूर संक्षेप में अपनी बात कहूँगा। सरकार ने पिछले एक वर्ष में अनुसूचित जाति के लोगों पर होने वाले अत्याचार को रोकने के लिए अनेक प्रयास किए हैं। हमारी सरकार ने मैला ढोने की प्रथा को समाप्त करने का एक्ट भी लागू किया। मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि सरकार ने पूरे देश में इस कानून पर अमल करना भी शुरू कर दिया है। महोदय, मैं कहना चाहूँगा कि यह विषय बहुत गंभीर है। मैं आरोप लगाने वालों से कहना चाहता हूँ कि वे इस पर पुनर्विचार करें। यह विषय आत्मघाती है। मैं अपील करना चाहता हूँ कि ऐसे बयानों से हम लोगों को बचना चाहिए। आप विश्व में भारत की छवि को धूमिल करने का प्रयास मत कीजिए। आपका यह आरोप किसी भी दृष्टि से उचित नहीं है, क्योंकि इसका संबंध किसी पार्टी से नहीं है। मैं समझता हूँ कि इसका सीधा संबंध इस देश की छवि से है। हम सभी देख रहे हैं कि आपके इन आरोपों को नकारते हुए जनता ने हमें बहुमत दिया है। आपको जनता के मत का सम्मान अवश्य करना चाहिए। महोदय, ऐसी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं उन्हें यहाँ कहना नहीं चाहता हूँ। हमने वह समय भी देखा है जब बहुत से लोग और संगठन देश का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे थे। हमें यह प्रयास करना चाहिए कि हर वह अधिकार जो आप अपने लिए पाना चाहते हैं वह दूसरों को भी मिले। इस देश का चप्पा चप्पा विविधताओं से भरा हुआ है। आपको ऐसा उदाहरण पूरे विश्व में कहीं और नहीं मिलेगा जैसा हमारे देश में मिलता है। मैं मानता हूँ कि इस देश में तीन बड़ी घटनाएँ हुईं। इसमें सबसे पहली घटना धर्म के आधार पर देश का विभाजन है। हमारी विचारधारा के लोग यह नहीं चाहते थे कि धर्म के आधार पर इस देश का विभाजन हो। हम अपने देश से बहुत प्रेम करते हैं और इसीलिए इस देश को अखंड रखना चाहते हैं। इस देश में दूसरी महत्वपूर्ण घटना तब हुई जब विरोध की आवाज़ को दबाने के लिए इस देश में आपातकाल की घोषणा की गई। मैं माननीय सदस्य से विनम्रता के साथ पूछना चाहता हूँ कि वे लोग तब कहाँ थे जब कश्मीर का अमर साहित्य जल रहा था। इस देश का गृह मंत्री होने के नाते मैं यह विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हमारे देश में सामाजिक और धार्मिक सद्भाव को यदि कोई बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो उसे इसकी सज़ा अवश्य मिलेगी। मेरा यह संदेश उन सभी लोगों के लिए है जो देश के हित में नहीं सोचते हैं।
उपाध्यक्ष महोदय, आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष को महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। महिलाओं के विकास के लिए बहुत सारे कार्यक्रम देश भर में चलाए जा रहे हैं। मैं कहना चाहती हूँ कि महिलाएं देश के विकास में बहुत ज़्यादा योगदान देती हैं। आप किसी भी क्षेत्र को लें, महिलाएं पुरुषों से कम नहीं हैं। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी भी आज सदन में उपस्थित हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि हम महिलाओं को आरक्षण तथा समानता का अधिकार देंगे। हमारे देश में महिलाएं ज़्यादा संख्या में शिक्षा ग्रहण नहीं कर रही हैं। मैं आपके माध्यम से प्रधानमंत्री जी से यही कहना चाहती हूं कि महिलाओं के आरक्षण का जो बिल पड़ा हुआ है उसे पास कराने का प्रयास ज़रूर करें। संविधान में महिलाओं को जो अधिकार मिला है वह उन्हें अवश्य मिलना चाहिए। देश के अंदर महिलाओं की स्थिति भी अलग-अलग है। सदन में बैठी महिलाएं अपने आप को सम्मानित महसूस करती हैं, लेकिन समाज में उनकी स्थिति एक जैसी नहीं है। आज के दिन हमें महिला होने के नाते प्रसन्न होना चाहिए। मैं इस अवसर पर आपके द्वारा दो विधेयक प्रस्तुत करने के लिए इस सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। महोदया, आंध्र प्रदेश पुनर्गठन विधेयक को आज मंत्री जी ने सदन में पारित करने के लिए रखा है। मैं अपनी पार्टी की ओर से इस बिल का समर्थन करने के लिए खड़ी हुई हूँ। मैं आपके माध्यम से कहना चाहती हूँ कि हम इस बिल का समर्थन भी करेंगे और इस बिल को पारित करने के लिए इसके पक्ष में मतदान भी करेंगे। यह विषय हमारी विश्वसनीयता से जुड़ा हुआ विषय है। महोदय, हम सभी जानते हैं कि पिछली सरकार के एक दशक के कार्यकाल के दौरान अनिश्चितता की स्थिति थी। मैं यह गर्व के साथ कहना चाहता हूं कि पिछले पाँच साल के अंदर केंद्र की सरकार ने पूरे विश्व में भारत को एक शक्तिशाली राष्ट्र बनाने का काम किया है। मैं यहाँ यह जरूर कहना चाहूँगा कि जिन योजनाओं की शुरुआत हमारी सरकार ने की है, उन योजनाओं को पूरा करने का काम भी इस सरकार ने किया है। पाँच सालों में पहली बार किसी सरकार ने इतने आयाम स्थापित किए हैं। इन पाँच सालों में पहली बार किसी सरकार ने इतने आयाम स्थापित किए हैं। इन पाँच सालों में हिंदुस्तान का कोई भी व्यक्ति हमारी सरकार के किसी भी मंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा सकता है। समाप्त। ओके दोस्तों, आप लोग इसको प्रैक्टिस करिएगा। 160 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से है एक्यूरेट, और आपका ये प्रीवियस ईयर का पेपर है, ठीक है, जो कि आपके लोकसभा रिपोर्टर में बोला गया था। अगर एक बारी में छूटेगा तो दो बारी, तीन बारी, चार बारी लिखेंगे, जरूर लिख लेंगे। पहले एक बारी PDF देख के लिखेंगे, फिर ऑडियो सुन के लिखेंगे तो ज़रूर लिख लेंगे। और लास्ट वाले लाइन में, लास्ट वाले पैरा में मैंने एक लाइन, मतलब एक लाइन में दो दो चार दो दस बारह शब्द हैं जो कि दोबारा से रिपीट हुए हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिलहाल जो जो जैसा बोला जाए आपको वैसे ही लिखना है वहाँ पे एग्जाम में भी, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में भी एग्जाम में भी पीछे एग्जामिनर बैठे रहते हैं, तो जो अगर वहाँ पे डिक्टेटर गलत बोलेगा तो आपको गलत ही लिखना है, ठीक है, अपने मन से सही नहीं करना है, जैसा बोला गया है वैसे ही आपको लिखना है। एक सौ साठ शब्द प्रति मिनट की स्पीड से है प्रीवियस ईयर Dictation.
उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना। और दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो चैनल का membership ले सकते हैं या हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। अपना बहुमूल्य सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।